आपका एक बार फिर स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे अर्टिकेरिया यानि पित्ती उछलने के विशह में जिसको यह तकलीफ होती है वहाँ इससे बहुत परिशान रहता है क्योंकि पित्ती उछलने का कोई वक्त नहीं होता पता नहीं आपको कहा जाना है घर में क्या फंक्षन है कोई मांगलिक कारक्रम है कोई खुशी का कारक्रम है कोई दुख का कारक्रम है किसी मीटिंग में आपको जाना है, किसी इंटर्वियू में जाना है और आपके पित्ती उचलाई इससे बहुत परशान रहते हैं लोग और दो दो तीन तीन दिन उनको घर में ही रहना पड़ता है आज हम बताएंगे आपको अर्टिकेरिया यानि पित्ती उचलने से रोपने या उसको ठीक करने के विशय की दसकारगर हो में पिठिक दमाओं के विशय में सबसे पहले साथियों जान लेते हैं अर्टिकेरिया होता क्या है साथ यह अर्टिकेरिया एक तरह का एलर्जिक रियक्शन होता है बॉडी का जो फॉरेन पार्टिकल्स या एलर्जेंस के विरूत आपके शरीर की तरफ से होता है यहाँ इसमें होता यह है कि आपके स्किन में लाल-लाल बड़े-बड़े बल्जेज आ जाते हैं वहाँ रेड होते हैं जलन करते हैं जैसे किसी बरईया ने काट लिया हो उस तरह के आपके बल्जेज आ जाते हैं और यह कहीं भी आ सकते हैं पूरे शरीर में बहुत लोगों के यह आखों पे होटों पे आ जाते हैं और वहाँ इससे बहुत परिशान रहते हैं फिर साथियों इसके symptoms की बात आती है इसके symptoms साथियों जैसा कि आप सब जानते हैं कहीं भी शरीर में red color के उबरे हुए bulges आ जाना जैसे बरया ने काटा उसमें जलन होना उसमें खुझली होना और जब आप खुझलाएं तो उनका और बढ़ना अगर यहां आपके आ रहें तो यहां जो है अटिकेरिया का एक manifestation है फिर आते हैं साथियों से कारणों पर अटिकेरिया होता ही क्यों है अटिकेरिया साथियों होता है जब आपके बॉड़ी और उनको वहां फॉरिन एरजिजन्स मान के उस पर इम्म्यून सिस्टम अटेक करता है वहां पर आपके आर वीशी उसमें होते हैं वो तूड़ते हैं उससे हिस्टामीन नाम का प्रोटीन होता है यही आपके जलन खुझली और लाली पैदा करता है जिसको और सूजन पैद करता है जिसको कि आर्टिकेरिया कहते हैं तो इसमें आपको चाहिए कि आप अपनी अलर्जी को पहचाने कि चीज से आपका बाडी उससे विरुद रियाइट कर रहा है और उससे थोड़ा सा बच्टेगी कोशिश करें इसके अलावा हुमियोपेथी में इसके लिए सही करने क भी लिए बहुत कार्गर दवाएं हैं दवाएं बताने से पहले साती हम आप के बता दें यह दवाया आपकी जानकारी के लिए कोई भी दवा बिना किसी कुसल किसक से पूछे ना ले क्योंकि होमियोपैथिक जित्ते फायदे हैं कभी नुकसान भी हो सकते हैं तो आए चलते हैं अर्टिकेरिया को क्योर करने की 10 कारगर होमियोपैथिक दवाओं के सफर पर साथियों सबसे पहली और जो नंबर एक दवा है अर्टिकेरिया की होमियोपैथि में वो है एपिस्मेलिफीसिया अगर आपको पित्ती उचलने की सिकायत है अर्टिकेरिया की सिकायत है तो आपके लिए एपिस्मेल बहुत अच्छी दवा है एपिस्मेलिफीसिया बरईया का जो आपको काटती है बरईया ठीक वही मेनिफेस्टेशन अर्टिकेरिया में होता है इसलिए उसी से बनी दवा एपिस्मेल है अगर आपके अर्टिकेरिया पित्ती उछल रही हो शरीर में और उसमें बहुत जलन हो रही हो बहुत लाली हो गई हो बहुत इस्टिंगिंग टाइप पेन हो रहा हो जिसे बर्या के डंक से होता है तो आपके लिए अर्टिकेरिया से अच्छी दवा नहीं हो सकती या बहुत क शित रूप से आपको आराम देगी अर्टिक एलिया में फिर यह कंडिशन आती है साथियों कि आपके पिती उचल रही है और आपको रात-रात हर बार-बार प्यास लग रही है हर पंदा मिट पे आपको पानी पीने को चाहिए आपका गला बहुत सूख रहा है और आपके जो वील्स हैं जो इरॉप्शन के एरिया हैं उसमें बहुत जलन हो रही है पुरी स्किन में नहीं पुरी स्किन में जलन हो रही तो दवा रेडियम ब्रोम है लेकिन अगर उस वील्स के स्पेसिविक पोर्शन में आपके जलन हो रही है तो उसको ठीक करने के हुए पेथी में बहुत कारगरदवा है आर्सनिक एल्बम आप आर्सनिक एल्बम थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार ले लें यदि आपके वील्स यानी इरॉप्शन्स में बहुत जलन हो रही हो और आपको हर पंदा मिट में प्यास लगती हो आपका गलास उंता हो उस अगर यहां कंडिशन आप में हो इस तरह के रेडिस शिरप्शन्स आपके बलजे राजाएं स्किन में जिनको वील्स कहते हैं तो उसको ठीक करने की होमियों पैथी में बहुत कारगरदवा है कॉस्टिकम आप कॉस्टिकम थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार ले ले ल पूरी तरह ठीक हो जाएगा और आप इस कष्ट से निकलाएंगे फिर साथी में कंडिशन आती है कि रात भर तकलीफ रही रात भर पूरे सरीर में जलन होती रही पित्ती उछलती रही और हम जागते रहे तो अगर साथी यहां कंडिशन आपके होती है कि आपको रात भर ज उचलने को ठीक करने की सबसे कारगर दवा है रेडियम ब्रोम, आप रेडियम भ्रोम 32 दिन में 3 बार ले ले लें, आपका पित्ती उचलना जो की जलन के साथ हो रहा है, शरीर के अंदर जलन के साथ रात में हो रहा है, वह ठीक हो जाएगा, और आप अपने को रात मैंसूस कर फिर साथ यह बहुत common condition आती है कि आप धूप में गए और आपका skin जलने लगी और पूरा लाल लाल चकत्य आ गए तो अगर आपके यह condition हो कि आपका articaria धूप में जाने से होता है तो उसकी homeopathy में ठीक करने की दो बहुत कारगर दवाए हैं पहली दवासातियों है नैट्रम मियूर नैट्रम मियूर 1 एम पावर में 3 खुराक 55 मिनिट के फासले पर weekly आप उस condition में ले सकते हैं कि जो आपका articaria है पित्ती उछलना है वा exercise करने से बढ़ता हो यहनि जब आप वर्जिस करते हो exercise करते हो इग्जर्शन आता हो और आप धूप में निकलते हो उससे आप का articaria बर जाता हो उस इस्तिती में आप नैट्रम मियूर 30 पावर में या 1 एम पावर में 3 खुराक वीक लिया 30 पावर में दिन में 3 बार ले सकते हैं नैट्रम मियूर के पेशेंट को नमकीन खाना बड़ा पसंद होता है उसकी गरदन थोड़ी लंबी होती है उसमें गुसा थोड़ा जादा होता है और दूसरे की बाते वो सहन नहीं कर सकता और जब कोई उसको सांत्वना देता है तो उसको और एग्रावेशन होता है तो अगर यह 4-5 सिम्टम आप में पाए जा रहे हैं और आपको अर्टिकेरिया है तो उसकी होमियोपैथी में अट्रम यूर्वानियम से अच्छी दवा नहीं हो सकती दूसी दवा इसी संकला की साथ है ग्लो-9 थर्टी दो-दो-बून दिन में तीन बार भी उस इस्तिती म कारगर है जब आपको धूप में जाने से पित्ती उचलती हो लाली आ जाती हो स्टिंगिंग होती और पेन होता हो उस इस्तिती में आप ग्लो-9 थर्टी दो-दो-बून दिन में तीन बार ले सकते हैं एक और खास बात है ग्लो-9 थर्टी में कि आपके अर्टी केरिया उच उचलने के साथ माइग्रेन भी हो रहा हो तो आप ग्लो-9 थर्टी इस्तमाल करने से कतरी परेद्ना करें आप ग्लो-9 थर्टी इस्तमाल कर लें आप ठीक हो जाएंगे फिर साथ में kandition आती है कि बाष के समय आपके तकलीष आंपड़के पित्ती उचलने लगी, रेपरेर नी सिसंडने सिम्टम है या खेम हो जाएगा और साथ ही मैं पित्ति अखलना भी खत्म हो जाएगा तीसरी सिती साति शालती है हिजाब आपके राटे केरिया हर मौसम में आता हो राप उससे परेशान थे होऊ और सात्में आपके लिवर कंपै Stockholm करती हैं तो और आप्या स्टेक अगर हर मौसम में बार बार मतलब विशेश मौसम में बार-बार लौट के आता है तो उसको ठीक करने के हुम्म पेथी में कारगर दवा है आठीका यूरेंस आप अर्टिका उरेंस 30 दो दो बून दिन में तीन बार उस्षिती में ले सकते हैं जब आपके चुबन जलन वाले अपती उछला हो वो एक विशे सीजन में यानि रिपेटेडली एक ही सीजन में आपको आता हो जाधो...कि इस चाड़े आया, पिर अगले चारे आया, फिर अगले चारे आया इस तरह का अगर Manifesetation हो तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में कारगर दवा अर्टिका उरेंस है आप अर्टिका उरेंस 30 दो दो जमून जिन में 3 बार ले लें आप पाएंगे कि आपकी यहां समस्या खत्म हो गई दूसी रवा सात्यों इसी इस सिती की है Astechus Levitis Astechus Levitis आप उसी सिती में ले सकते हैं जब आपके Articaria आ रहा हो, पित्ती उछल रही हो और साथ में आपको Joint Spain भी हो Joint Spain अगर आपको Articaria के साथ हो रहा है Astechus Levitis लेकिन Astechus Levitis विशेश तोर पे इसी सिंटम के लिए है आपका यहां सिंटम यहां दवा ठीक कर देगी फिर साथी में कंडिशन आती है कि अक्सर पेट खराब रहता है उससे पित्ती उछलाती है तो जिन मरीजों में पेट खराब रहता है और उनके पित्ती उछल लई है उसको ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है Antim Crude आप Antim Crude 30 दो-दो बून दिन में तीन बार उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपके पित्ती उछलने का कारण आप गैस्ट्रिक समझते हैं आपके गैस चड़ना पेट खराब रहना यहाँ सब कारण आपके पित्ती उछलने आटिकेरिया के साथ हैं उससी स्थिती में आपकी बहुत कारगर दवाय Antim Crude है आप Antim Crude 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप लाब पा जाएंगे फिर साथी कंडिशन आती है कि सड़ियों में तकलीब बढ़ गई जहां भी आप cold environment में गए आपके आटिकेरिया होने लगा होट की हम लोग बात कर चुके हैं आपको दवा बता चुके हैं आप cold environment में गए और आपको अर्टिकेरिया होने लगे तो अगर ये condition आपके हो कि आप cold environment में गए हो ठंडे में गए हो और आपके अर्टिकेरिया होने लगा हो तो इसको ठीक करने के हुमियोपर्थी में बहुत कारगर दवा है पहली दवा सातियों इस संकला की है रस्टॉक्स आप रस्टॉक्स वन येम पावर में दिन में तीन बार दो दो बून ले सकते हैं जब आपके पिती उशली हो अटिकेरिया हुआ हो और साथ में आपको गरम में आराम मिलता हो धंडक में वहा तकलीप पढ़ रही हो और साथ में आपके जॉइंट स्पेन भी हो तो अगर यहाँ सिम्टम आप में है तो इसकी बहुत अच्छी दवा रस्टॉक्स है आप रस्टॉक्स वन येम की दो दो बून दिन में तीन बार ले लें बाद वो जितनी देर आप cold बे रहते हैं उतनी देर वो बढ़ रहा है cold application और cold environment से वो लगातार बढ़ता जा रहा है और आप उससे एक रुआसी इस्थिती में पहुंच गए आपका एक weeping disposition हो गई या आप रो देंगे ऐसी इस्थिती बन गई है अगर वहाँ sensation आप में दिखता हो तो उसके लिए CPI सबसे अच्छी रवा है आप CPI 30 दो दो भून दिन में तीन बार ले सकते हैं फिर सातियों एक इस्थिती आती है कि गरम से आपका जहाँ हीट आग के पास गए हमारे मल्हाएंगर की गैस के पास गई खाना बनाने में और उनके पित्ती उछलने लगी तो अगर यहाँ condition आपके हो, कि आपके gas के पास जाने से, रसोई gas के पास जाने से, या heat का exposure होने से आप का article या बढ़ने लगे अगर यहाँ इस्तिति आप में हो, तो इसको ठीक करने की दो कारगर दवाएं पहली दवासातियों है sulfur, और दूसरी दवा है epismelifisia सर्फर 1M power में 3.55 minute के फासले पर weekly आप उस condition में ले सकते हैं जब आपके पित्ती उचल रही हो, और वहाँ गर्मी से और बढ़ रही हो और खुजलाने से उसमें आराम ना मिल ला हो, यहीं पर दोनों में फरक है और इसके विप्रीत दूसरी दवा इस condition की epismelifisia 30-22 दिन में 3.12 आप उस condition में ले सकते हैं कि जब आपके गर्मी के कारण पित्ती उचल रही हो, और जब आप खुजलाते हों तो आपको थोड़ा relief मिल जाता हो और जब आप उसकी ठंडे बरफ या ठंडी चीज़ से सिकाई कर लेते हों तो आपको आराम मिल जाता हो उससे सिती में epism 30 बहुत कारण दवा है सलफर के केस में आपको गर्म चीज़ के अप्लिकेशन से पित्ती और बढ़ती है और epism के इस्तमाल से ठंडी चीज़ के अप्लिकेशन से आपको अराम मिलता है फिर या condition आती है बहुत लोग हमारे क्लीनिक पर आते हैं कहते हैं रगसा पानी में भीग गए तो तकलीफ बढ़ गई तो अगर पानी में भीगने से तकलीफ आपको बढ़ती है अरटी के लिया की तो उसके लिए होमियो पैथी में बहुत कारगर दबा है जब आप water के contact से आते हैं तो आपके पित्ती उचलाती है या नहने से पित्ती उचलाती है हाद पाउं भीगने से पित्ती उचलाती है ये सारी condition से अगर आपके पित्ती उचलती है तो इसको ठीक करने की होमियो पैथी में बहुत कारगर दबा है बोविस्टा आप बोविस्टा 30 दो दो बून दिन में 3 बार ले लीजिए आप पाएंगे कि आपका जो वाटर को कारण होने वाला अटी के रिया है या खतम हो गया और आप पूरी तरह स्वस्थ और ठीक हो गए एक स्थिती सातियों आती कि गलती से आपने सिर्के का इस्तमाल कर लिया कई शादी पार्टी में गए और उसे सिर्के सिर्का बहुत था खाने में और सिर्किया विनेगर से आपको तकलीफ हो गई अगर यह स्थिती सातियों होती है तो इसकी होमियोपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है कैमफोरा कैमफोरा थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार आप किसी भी आसिट फ्रूट या फिर सिर्के के इस्तमाल के कारण एग्रावेशन हुई पित्ती में कर सकते हैं कैमफोरा थर्टी पावर में दो दू बून ले लेंगे तो जो आपका अन्नोन लाजन है पित्ती उछलने का चाहे वो कोई भी हो किसी कमपाउंड के competent स्टी पावर में आपका उससी सिर्टी में बहुत कारगर है जब आपका किसी कमपाउंड के into के पित्ती उचलने की कैफियत है, पित्ती उचल रही होती है, उसे स्विती में कैमफर आपके लिए बहुत अच्छा काम करेगी और किसी भी सिर्का या किसी भी आइसिट फूड इंटेक के साइड एफेक्ट को खतम करके आपको फॉरन रहाद दे देगी कर देगी, यह सातियों को दिवाएं थी आटी केरिया के विशह में, दवाएं निश्चित रूप से बहुत कारगर हैं, लेकिन आप से विंती है, यह कोई भी दवा बिना किसी कुसल जिकित्सक से पूछे ना ले, क्योंकि दवा के अपने साइड एफेक्ट भी होते हैं, अग फिर नोटिफिकेशन पैनल में अपने कुस्टिन को लिख कर हमें पोस्ट कर सकते हैं, हमें उसका संतोच जनक उत्तर देने में आपको बहुत खुशी होगी, अगर सातियों आपको हमारा या प्रियास पसंद आया हो, तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, इस वीडियो को शेयर करिए, अपने चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन बटन दबा कर सबसे पहले नैसे नए वीडियो पाते रहिए, आपका अमारा सात देने के लिए, सात रहने के लिए बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत सादुवाद, बहुत बहुत कर दो कर दो कर दो कि दो कर दो कर दो कर दो क्योंकि शो कर दो करदा दो कर दोकिन्स अजल्गी औरीप